बोडी को शेप में लाना चैलेंजिंग जरूर है लेकिन ना मुम्किन नहीं वजन कम करने के लिए आहार और जीवन शेली में बदलाव करने की जरुरत होती है ऐसे में वाटर फास्टेंग खाने की सेवन को प्रतिबंधित करता है हाल ही में कुछ सालों में वेट लॉस के लिए एक नया ही ट्रेंट चल रहा है जिसके अंदर लोग 24 से 72 घंटों तक पानी नहीं पी रही है लेकिन इसका जादा और लंबे समय तक इसको फॉलो करना क्या हेल्थ के लिए सही है और ये है क्या चीज चलिए आज की वीडियो में चानते हैं नमस्कार मैं हूँ आप सभी के साथ क्रतिका देखे वाटर फास्टिंग एक तरह का फास्ट है जिसमें सिर्फ पानी पीने की इजाज़त होती है इसके लावा आप कुछ भी खा पी नहीं सकती वाटर फास्टिंग 24 से 72 घंटों तक रहती है हर किसी को इस सला लेना जरूरी है कोई रिसर्च से ये पता चला है कि वाटर फास्टिंग स्वास्ट के लिए भी फायदिमद है इसमें क्रॉनिक डिजीज के जोखिम को कम करने की अच्छी खासी क्षमता है इतना ही नहीं वाटर फास्टिंग से कैंसर, रिदे रोग, डियाबिटीज के खाने से परहेस करना पड़ता है, 24 से 72 घंटे तक इनसान को सिर्फ पानी पीने की इचाज़त होती है, हाला कि इसके लिए कोई निर्धारित समय सिवा नहीं है, लेकिन कई रिसर्च में इस बात का सबूत मिला है कि वाटर फास्टिंग करने से डियाबिटीज, कैंसर, निशानिया भी दूर हो सकती है, वाटर फास्टिंग थोड़ी हाट जरूर है, लेकिन इसके अच्छे रिजर्ट्स देखने को मिलते हैं, इस फास्ट के बाद लोगों की हेल्थ में और ज्यादा सुधार देखने को मिला है, दरसल फास्ट के सिच्वेशन में शरीर में किस भी भोजन का सिवन न करने के बाद कार्बोहाइडूरिट की मात्रा न के बराबर हो जाती है, इसलिए हमारी बॉड़ी हद से जादा एनरचेटिक फील करती है, वहीं वाटर फास्टिंग करने का सही तरीका क्या है, वो भी जान लेते हैं, देखे इस फास्टिंग करने का प्लान बनाने से पहले किसी डॉक्टर की सलहा लेना बहुत ज़रूरी है, अगर आप इसके शुरुआत करने जा रहे हैं, तो दो से तीन दिन तक कम भोजन करें, कई रिसर्च के माने तो वाटर फास्टिंग अगर सही तरीके से की जाए, तो आप हर दिन 0.9 किलो वजन कम क करने में कामियाब हो सकते हैं, वहीं अगर आप 24-72 घंटे के लिए इस फास्टिंग को करने के दौरान आपको सर्फ पानी ही पीना होगा, दिन भर में 2-3 लीटर पानी पीना ही ज़रूरी है, फास्ट शुरू करने से पहले अच्छी तरह से खाना खाले, ताकि आपको वीडियोज को देखने के लिए आप जुड़ रहे हमारी साथ, नमस्कार